Hello everyone, welcome back to my channel. Good evening, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। यहाँ पे शाम का टाइम है और आज तारीख है 25 जनवरी और बुधवार का दिन है और यहाँ पे शाम की दिया बाती का टाइम हो गया था। तो देखिए मंदिर में मैंने दिया जला दिया है। उसके बाद जो है शाम का काम शुरू होता है। सबसे पहला काम शाम का होता है दिया बाती का। उसके बाद जो है अपने बाकी के काम मैं स्टार्ट करती हूँ। तो देखिए बाहर का मौसम ना बारिश आने का हो रहा है, तो जो भी बाहर चीज़ें होती हैं एक बार वो देख लेती हूँ मैं कौन सी चीज़ें बाहर रखी हुई हैं। तो सारी चीज़ें अंदर ले आओ, नहीं तो बारिश में ना बारिश आ जाएगी तो सब कुछ भीग जाएगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आपको इस चैनल पे मेरा डेली लाइफस्टाइल जो भी होता है वो देखने को मिलेगा और हर दिन मैं न्यू व्लॉग ला दी हूँ आपके लिए। शाम को सात बजे डेली मेरा वीडियो आता है और अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सा भी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना और मेरी वीडियोस को लाइक करना और सब्सक्राइब करके अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो चलिए यहाँ पे अभी शाम की डिनर बनाने का टाइम हो गया है। यहाँ पे पापा ने प्याज टमाटर सब कुछ चॉप करके रख दिया है चॉपर में और उसके बाद मेरी बारी आती है सब्जी बनाने की। तो पापा सब्जी वगैरह बना भी देते हैं पर उनको ना खांसी हो रही है थोड़ा, उनकी तबीयत थोड़ा सा ठीक नहीं है, तो इस वजह से सब्जी वगैरह मैं ही बनाऊंगी। अगर मैं उनको एक बार बोल दूंगी ना कि मेरा मन नहीं है बनाने का तो वो बनाने लग जाएंगे। तो मैं उनके सामने अगर मेरा मन ना भी हो ना मैं तब भी नहीं बोलूँगी, क्योंकि वो तुरंत करने लग जाते हैं फिर काम। और कल से ना मुझे भी बहुत ज़्यादा बॉडी पेन हो रहा है, तबीयत मेरी भी थोड़ा सा ऐसी ही चल रही है, बस ढीली ढाली सी। तो चाहे कुछ भी हो काम तो करने ही है। और आज मैंने मैंने सोचा था कि मैं आप सबके साथ ना अपना इवनिंग का पूरा रूटीन जो है वो शेयर करूँगी, एक एक चीज़ें कि शाम की शुरुआत मेरी कैसे होती है और सोने सोने तक मतलब जो भी मेरे काम होते हैं मैं सारे आपके साथ शेयर करूं, पर वो पॉसिबल नहीं हो पाया। जब मैं आटा गूंदने लगी उसके बाद मैंने रोटियां बनाई और रोटियां बनाते बनाते ना मुझे इतना तेज़ फीवर आ गया, बॉडी में इतना तेज़ पेन हो रहा था। उसके बाद जो है मुझे अचानक से ही बहुत तेज़ का फीवर आने लगा। पहले मैं बच्चों को ट्यूशन छोड़ने गई और पाँच बजे उनको ट्यूशन छोड़ने गई, उसके बाद सात बजे मैं उनको लेने गई और उस बीच में ना मुझे काफ़ी ठंड लग रही थी और बाहर जाके स्कूटी में आप जाते हो तो मौसम ठंडा है तो हवा चल रही थी काफ़ी तेज़, जिसकी वजह से शायद मुझे लग रहा है इसी की वजह से मुझे काफ़ी तेज़ फीवर आने लगा। और पूरी रात भर ना कल मैं सो नहीं पाई फीवर की वजह से, मुझे इतनी तेज़ ठंड होने लगी। अभी भी ना मैंने दो ब्लैंकेट लिए थे, उसके बाद भी मैं हस्बैंड को रात को बोल रही थी कि मेरे ऊपर कुछ और डाल दो ओढ़ने के लिए, मुझे इतनी तेज़ ठंड लग रही थी। और अभी आपको यकीन नहीं आएगा सुबह के नौ बज गए हैं, हस्बैंड ऑफिस जा चुके हैं बिना लंच लेके, आज उनको जाना पड़ा। और रात की सब्जी बची थी, रोटियां बची थी, तो वही खा के वो चले गए हैं, क्योंकि मेरी हिम्मत बिल्कुल नहीं थी उठने की। और पापा उठ के जा चुके हैं अपने वॉक करने के लिए। पापा का रूटीन फिक्स होता है मॉर्निंग में और इवनिंग में वॉक करने का, तो वो वॉक करने चले गए। और आज जैसे कि 26 जनवरी है तो बच्चों की भी छुट्टी है और आज बसंत पंचमी भी है, तो सबसे पहले आप सभी को बसंत पंचमी की ढेर सारी शुभकामनाएं और 26 जनवरी की भी आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो देखिए यहाँ पे मैं उठ चुकी हूँ और अभी ना मुझे बहुत ज़्यादा फीवर था इस टाइम भी, पर मैं अगर लेट ही रहती ना तो पूरा दिन ऐसे ही निकल जाता। और एक माँ सब कुछ कर सकती है पर अपने बच्चों के लिए उसको उठना पड़ता है। अगर एक माँ अकेली भी हो तो वो खुद के लिए तो कॉम्प्रोमाइज़ कर लेगी, पर अपने बच्चों के लिए कभी नहीं करेगी। तो जैसे तैसे मुझे उठना पड़ा। पापा भी उनको जैसे कि शुगर का प्रॉब्लम है, उनको मॉर्निंग में नाश्ता वगैरह जल्दी चाहिए होता है, नहीं तो उनको भूख लग जाती है और उनको दवाई भी लेनी होती है। तो इस चक्कर में ना मुझे उठना पड़ा। और कल रात भी मैंने खाना वाना सब कुछ बनाया, रोटियां बनाई, सब्जी बनाई, पर बच्चों को जैसे ही मैंने खाना लगाया पापा के लिए और बच्चों के लिए ना, इसी बीच में मुझे बहुत तेज़ फीवर आ गया। और देखिए रात को मेरा किचन जैसे मैं छोड़ के अंदर गई थी ना, बस वैसे ही मिला मुझे मॉर्निंग में किचन। जो बर्तन जहाँ थे वहीं पे थे और गैस मेरा इतना गंदा हो रहा था। रात को मैंने रोटियां बनाई थी ना, तो सारे गैस पे आटा वैसे ही गिरा था। और मॉर्निंग में पापा ने फिर से जो है प्याज टमाटर सब कुछ चॉप करके रख दिया था। उनको लगा होगा कि वो उठेगी तो खाना बनाएगी, पर उनको पता नहीं था कि मुझे इतना तेज़ फीवर आ गया था रात को। तो वो इन्होंने भी नहीं बताया होगा कि उसको फीवर है करके ना, तो ये ऑफिस चले गए थे। जब पापा छत में से नीचे आए ना, तब मुझे बोल रहे थे कि क्या हो गया, तू ठीक तो है, तुम मतलब इतना लेट क्यों उठ रही है। तो मैंने उनको बताया कि कल रात भर मुझे बहुत तेज़ फीवर आ गया। तो मुझे बोल रहे थे, मुझे बोल देते तो मैं बना देता सब्जी वगैरह, पर अच्छा नहीं लगता ना सुबह सुबह फिर पापा को बोलो, अच्छा नहीं लगता ऐसे। तो देखिए चाहे कितना भी लेट उठो कुछ भी हो, तो अपने काम तो मैं टाइम टू टाइम फिनिश करके ही रहूँगी। अगर लेट उठती हूँ ना फिर और दिमाग में एक वो रहता है प्रेशर कि यार मेरा काम लेट हो गया है इस तरीके से। तो चलिए जल्दी जल्दी से कोशिश करूँगी अपने रूटीन के हिसाब से ही मैं सारे काम फिनिश करूँ अपने। ज़्यादा काम तो मुझे आज कुछ भी नहीं करने हैं, या तो आज मशीन लगानी है, कपड़े नहीं थे धुलने के लिए, तो मोटा मोटा ही ऐसे ही झाड़ू पोछा कर दूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा करने की मेरे अंदर हिम्मत बिल्कुल नहीं है। और ये रात के ही बर्तन रखे हुए हैं जो कि बस सिंक भरा हुआ था। बच्चों ने और हस्बैंड ने और पापा ने डिनर करा और बर्तन वगैरह सब कुछ ऐसे ही रखे थे। तो मॉर्निंग में ना मैं सब कुछ देख सकती हूँ, अगर सिंक में बर्तन होंगे ना तो मुझे बहुत ज़्यादा मूड ऑफ होता है मेरा। तो सबसे पहले मैं किचन में आई, मैंने गर्म पानी करने के लिए रख दिया है एक साइड, और दूसरी साइड जो है यहाँ पे जो भी बर्तन है इन बर्तनों को मैं वॉश करके रख दूँगी। और यहाँ पे गर्म पानी मैंने कर दिया है, तो गर्म पानी अपना जो भी यहाँ पे मेरा गर्म पानी का ये कंटेनर है इसमें मैं फिल कर दूँगी पानी। तो ये दिन भर के लिए मग में हो जाता है, भर के रख देती हूँ ना मैं, तो दिन भर के लिए गर्म पानी होता है। आजकल सब लोग गर्म पानी ही पीते हैं, बच्चे भी, मैं भी और पापा भी गर्म पानी ही पीते हैं। तो बस इसको भर के रख दो, दिन भर के लिए हो जाता है। तो चलिए पापा भी आ गए हैं छत में से नीचे।
सबसे पहले एक चाय पी लूँगी, तब जाकर ही थोड़ा सा एनर्जी आएगी काम करने के लिए, क्योंकि हिम्मत बिल्कुल नहीं हो रही थी कुछ भी करने की। तो चाय पी लेते हैं, गर्म पानी वगैरह तो मैं पी चुकी हूँ। उसके बाद जो है पापा छत में जाने से पहले ना ब्लैक टी बना के गए थे, क्योंकि उनको पता है मॉर्निंग में उठ के सबसे पहले मैं भी काली चाय ही पीती हूँ और पापा भी, तो वो तो पी के चले गए थे। पर फिर मैंने उसी काली चाय में दूध वगैरह डाल दिया है और पत्ती थोड़ा सा बढ़ा दी थी, तो उसी को ही मैं दूध वाली चाय बना लूँगी, क्योंकि अभी पापा को दूध वाली चाय चाहिए होगी तो मैं भी वही पी लूँगी। देखिए अब अपने घर की क्लीनिंग का काम मैंने शुरू कर दिया है। जो भी क्लीनिंग का काम होता है वो तो खैर करना ही पड़ेगा, क्योंकि एक दिन भी अगर क्लीनिंग नहीं करेंगे ना तो घर बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो सबसे पहले अपनी बेडशीट वगैरह ठीक कर लेते हैं, उसके बाद अपना बाकी झाड़ू पोछे का काम मैं स्टार्ट कर दूंगी। और फ़िलहाल इसी के साथ ही अपने वीडियो को यहीं पर एंड करूँगी। आज का वीडियो काफ़ी छोटा सा हो गया है, तो वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.